हिंदू धर्म में 33 करोड़ देवी देवता माने जाते हैं, जिनमें से प्रमुख ईश्वर की पूजा लोग पूरे विधि विधान से करते हैं। अक्सर पुराने ग्रंथों या धर्मों से जुड़ी कहानियों में आपने देवराज इंद्र का नाम सुना होगा। दरअसल इंद्र कोई विशेष व्यक्ति नहीं, बल्कि एक पदवी थी, जिन्हें देवों के देव इंद्र भी कहा जाता था। इंद्र को देवताओं का अधिपति माना गया है, मगर बावजूद इसके इंद्र देव की कभी पूजा नहीं की जाती। आइए आपको बताते हैं क्या है वो वजह जिसके कारण इंद्र देव की कभी पूजा नहीं की जाती थी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कंचन और आप देख रहे हो local journey YouTube channel. Indra को उनके छल के कारण अधिक जाना जाता है। समुद्र मंथन से जो चौदह रत्न प्राप्त हुए, उनमें से एक ऐरावत भी था। रत्नों के बंटवारे के समय इंद्र ने अत्यंत सुंदर और दिव्य गुणों वाले ऐरावत हाथी को अपने लिए रख लिया था। स्वर्ग पर राज करने वाले इंद्र के बारे में कहा जाता है कि अभी तक कुल चौदह इंद्र देव हुए हैं। इंद्र एक काल का नाम है। मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण ने इंद्र को श्राप दिया था, जिस वजह से इंद्र देव की पूजा नहीं की जाती। भगवान कृष्ण के पहले इंद्रोत्सव नामक उत्तर भारत में एक बहुत बड़ा त्यौहार होता था, मगर भगवान कृष्ण ने इंद्र की इस पूजा को बंद करवा दिया। उनका मानना था कि ऐसे किसी व्यक्ति की पूजा नहीं करनी चाहिए जो ना ईश्वर हो और ना ही ईश्वर तुल्य हो। गाय की पूजा इसीलिए क्योंकि इसी के माध्यम से हमारा जीवन चलता है। श्री कृष्ण के इस निवेदन पर स्वर्ग के सभी देवी देवताओं की पूजा बंद हो गई। इसके बाद धूमधाम से गोवर्धन पूजा शुरू हो गई। जब इंद्र को इस बारे में पता चला तो उन्होंने प्रलयकालीन बादलों को आदेश दिया कि ऐसी वर्षा करो कि ब्रजवासी डूब जाए और मेरे पास क्षमा मांगने पर विवश हो जाए। जब वर्षा नहीं थमी और ब्रजवासी कराहने लगे, तभी भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को अपनी एक उंगली पर धारण करके सभी ब्रजवासियों को बुला लिया। गोवर्धन पर्वत के नीचे आने पर ब्रजवासियों पर वर्षा और गर्जन का कोई असर नहीं हो रहा। इससे इंद्र का अभिमान चूर हो गया। बाद में श्री कृष्ण का इंद्र से युद्ध भी हुआ और इंद्र हार गए। तभी से इंद्र की पूजा का प्रचलन नहीं है। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना। अगर आप पहली बार लोकल जर्नी चैनल का वीडियो देख रहे हो तो लाल सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमसे ज़रूर जुड़ें। Thanks for watching.